Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा how to get value of td element in JavaScript. तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं क्या करने वाले हैं हम। JavaScript की मदद से हम इस वैल्यू को यानी कि इस टेक्स्ट को हम कैसे गेट करेंगे, ठीक है, प्रोग्रामेटिकली हम कैसे इसे गेट करेंगे वो देखते हैं। यहाँ से तो हम ले ही सकते हैं कि सेल वन है, इसे हम कॉपी कर सकते हैं, लेकिन हम इसे प्रोग्रामेटिकली इसे गेट करेंगे और इसे हम प्रोसेस करेंगे और जहाँ भी हमें डेटाबेस में भेजना हो या कुछ भी करना हो हम इसे प्रोसेस कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे हम एक बटन बनाते हैं जिससे कि बटन के क्लिक पे हम इसे यहाँ पे शो करवा सके, ठीक है। तो ये सिंपल सा हमने एक डिज़ाइन बनाया है यहाँ पे, जिसमें एक टेबल है, एक हेड टैग है और एक पी टैग है। ओके, तो यहाँ पे मैंने खोल दिया है विजुअल स्टूडियो कोड, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं है, ये डॉक्यूमेंट से यहाँ से मैंने स्टार्ट किया है। एक स्टाइल मैंने दिया है यहाँ पे टेबल को, टेबल td और टी टी एच को, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे एक एच वन दिया है, यहाँ पे एक पी टैग, वो आप देख लेना वीडियो पॉज करके, इसमें कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, हेड के अंदर आता हूँ और एक मैं अपना फेवरेट सा टैग ओपन करता हूँ जिसे स्क्रिप्ट कहते हैं, ठीक है। इसे मैं मैं अपना फेवरेट क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मैं इससे बहुत ज़्यादा हेल्प लेता हूँ, ठीक है। तो एक फंक्शन बनाता हूँ मैं। फंक्शन बनाने के लिए सिंपल सा यहाँ फंक्शन लिखना होता है हमें और फंक्शन का नाम, तो यहाँ पे गेट गेट वैल्यू करते हैं, ठीक है। और ये हमारा फंक्शन का फॉर्मेट ऐसे बनता है फंक्शन, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं एक लेता हूँ सिंपल सा, क्या लूँ भाई, तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ, वेर यहाँ पे सेल लेता हूँ, सेल्स ले लेता हूँ, ठीक है। इक्वल यहाँ पे क्या करेंगे, document dot query selectors all कर दूंगा मैं यहाँ पे। और यहाँ पे क्या करना है, हमें रेफरेंस देना है इसका। तो ये क्या है, हमारा टेबल है, टेबल के अंदर टी आर है, उसके अंदर td, तो हमें td को टारगेट करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पे सिंगल कोट के अंदर मैं लिखूँगा टेबल, तो ये टैग का नाम मैं लिख रहा हूँ, ध्यान रखना। फिर मैं स्पेस दूंगा, मैं टारगेट कर रहा हूँ td को, ठीक है। बस यहाँ पे मैं इसे स्टॉप कर देता हूँ।
अब हमें क्या करना है, आ, अब इसे हमें सिंपल सा शो करवाना है और कुछ नहीं करना। तो शो करने के लिए क्या है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा सेल्स आया ना, यहाँ पे क्वेरी सिलेक्टर ऑल, तो यहाँ पे जितने भी td हैं, जितने भी td हैं सभी यहाँ पे डेटा हमारा आ चुका है सेल्स के अंदर। अब मुझे अगर एक एक करके अगर इसे शो करवाना है तो सेल्स के पास हमें देख सकते हैं, सेल्स के अंदर हमें ये हमें इस ऐसे हमें शो करवाना होगा, क्योंकि td हमारे पास जो है ना डॉक्यूमेंट्स में बहुत सारे td हैं। देख सकते हैं टीआर के अंदर दो td, इस टीआर के अंदर दो td, यानी कि कुल हमारे पास चार td हैं। तो ये क्या करेगा, हमें सभी चारों टीडीज़ को दिखा देगा। अगर हम यहाँ पे सिंपल अगर हम सेल्स को अगर शो करवाएं कहीं पे, मैं अलर्ट में दिखाई देता हूँ आपको, तो यहाँ पे एक अलर्ट में मैं लगाता हूँ और इसे मैं सेल्स को दिखा देता हूँ कि अलर्ट में हमें ये दिखाई दे। तो ये अलर्ट कब चलेगा, जब ये हमारा फंक्शन कॉल होगा। फंक्शन कॉल करने के लिए हम क्या करेंगे, टेबल के नीचे एक मैं बटन बना देता हूँ, बटन का नाम लिखता हूँ टेस्ट, और क्या लिखना, टेस्ट लिख देते हैं। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ ऑन क्लिक, ऑन क्लिक पे हमारा एक फंक्शन चले जिसका नाम है गेट वैल्यू। ओके, मैं इसे करता हूँ सेव और यहाँ पे आके हम इसे रिफ़्रेश करते हैं तो देख सकते हैं टेस्ट नाम का हमारे पास आ चुका है। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो क्या होगा, पहले समझ लेते हैं क्या होगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा ये फंक्शन कॉल होगा, फंक्शन कॉल होगा तो ये सबसे पहले वेरिएबल में सेल्स नाम के वेरिएबल में यहाँ से डेटा लाके इसके अंदर रख लेगा और फिर क्या होगा, नेक्स्ट लाइन में जाएगा, अलर्ट होगा और इसे शो करवा देगा। तो अलर्ट का मतलब क्या है, यहाँ पे एक आएगा अलर्ट बॉक्स, उसमें लिखा हुआ आएगा ये सारे जितने भी हैं cell A, cell B, cell D, सभी चीज़ यहाँ पे दिखाई देगा। मैं करता हूँ क्लिक तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑब्जेक्ट नोड लिस्ट, तो यहाँ पे प्रॉपर ये दिखाई नहीं दे रहा, हमें बिल्कुल सेट करना पड़ेगा कि हमें क्या देखना है। ठीक है, सेल्स के अंदर मैं अगर सपोज यहाँ पे वन कर दूँ, देखना क्या होगा। वन करने से क्या होगा मैं दिखा देता हूँ, पहले ही बता देता हूँ वन करने से क्या होगा। ठीक है, तो यानी कि ये जीरो पे अभी बैठा है, ये हमारा वैल्यू जीरो पे है। कोई भी गिनती हमारा जो है प्रोग्रामिंग वर्ल्ड में जीरो से शुरू होता है, वन से शुरू नहीं होता। ठीक है, तो यहाँ से हो गया ज़ीरो वन टू थ्री, तो मैंने यहाँ पे दे रखा है वन, तो वन कौन सा है भाई, सेल बी, तो सेल बी यहाँ पे शो होना चाहिए। ऑब्जेक्ट टेबल सेल एलिमेंट, कुछ एरर आ रहा भाई साहब, क्या है एरर देखते हैं।
हाँ एरर तो है। अब यहाँ पे हमें क्या करना होगा, ये तो दिखा रहा है कि हमें तो डेटा तो आ गया, लेकिन हमें क्या शो करना है, ये तो डायरेक्ट हमारे टैग तो दिखाई नहीं देगा, ठीक है। तो इसके अंदर हमें क्या करना है, इनर एच टी एम एल को देखना है हमें, ये मैं भूल ही गया था, ठीक है। इसे करते हैं सेव। अब यहाँ पे पक्का यहाँ पे देखना बी दिखाई देगा, देख सकते हैं सेल बी आ गया। ये क्यों आ रहा था, क्योंकि हमें इसके अंदर का एच टी एम एल देखना था, ठीक है। ये हमारा क्या है, एच टी एम एल है, इनर एच टी एम एल, ठीक है। तो जैसे ही मैंने टेस्ट करता हूँ तो सेल बी आ रहा है। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, अगर यहाँ पे आप ज़ीरो करेंगे और मैं इसे करता हूँ सेव, इसे करते हैं रिफ्रेश, अब यहाँ पे ए दिखाई देगा, सेल ए। तो ये क्या हो रहा है, हमारा डेटा यहाँ पे गेट हो रहा है, ठीक है। तो अब देख सकते हैं सेल ए सेल बी सभी का डेटा हमारे पास आ चुका है, अलर्ट में हमने देख लिया, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक और वेरिएबल बनाते हैं वेर डेटा के नाम से, और इसे हम देते हैं cells zero dot inner H T M L, ठीक है। सेल ज़ीरो का जो भी डेटा है हमारा, इसमें आके डेटा के अंदर सेव हो गया। अब इस डेटा को हम कहीं भी प्रोसेस कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं प्रोसेस, जैसे सेल ए है, ठीक है, सपोज़ यहाँ पे हम लिख देते हैं एप्पल, ठीक है, एप्पल। तो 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 यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम, यहीं पे बटन के नीचे हम एक बनाते हैं, एक बी आर टैग लेके थोड़ा सा स्पेस दे देते हैं यहाँ पे बी आर, ठीक है, एक और यहाँ पे बी आर देते हैं, लाइन को ब्रेक करने के लिए यूज़ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देते हैं रिजल्ट एच वन के अंदर, यहाँ पे मैं लिखता हूँ रिजल्ट, ठीक है, रिजल्ट, और यहाँ पे एक मैं देता हूँ एच टू के अंदर, एच टू में यहाँ पे सिंपल मैं आईडी दे देता हूँ एच टू को, एच टू को आईडी देता हूँ, हम्म, क्या दे दूँ, शो, शो डेटा, ठीक है, शो डेटा के नाम से यहाँ पे आ गया। अब क्या करना है हमें, ये जो भी एप्पल यहाँ पे है ना, जो भी डेटा है हमें इसके अंदर शो करवाना है, शो डेटा के अंदर। तो इसे सेव करते हैं और यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो देख सकते हैं रिजल्ट हमारा यहाँ पे आएगा। जो भी यहाँ एप्पल है उसे मैं यहाँ पे शो करवाना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो टेस्ट करने पे हमें यहाँ पे रिजल्ट आना चाहिए, तो इसके लिए कोड करते हैं। कोड करने के लिए क्या है, शो डेटा, ठीक है, शो डेटा आ गया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, डॉक्यूमेंट Dot get element by ID. ID हमारा क्या है, शो डेटा, ठीक है। कैपिटल लेटर में जहाँ जहाँ कैपिटल आपने लिखा है उसे लिखना पड़ेगा। इसके इनर एच टी एम एल में हमें क्या लिखना है, इक्वल का साइन देंगे, यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा सिंगल वाला सिंगल कोट देंगे और यहाँ पे डेटा हम लिख देंगे। सिंगल में नहीं देना, यहाँ पे सिंपल डेटा लिख देना है, क्योंकि वेरिएबल है तो हमें सिंपल ये लिख देना है। अब मैं इसे सेव करता हूँ, यहाँ पे रिफ़्रेश करते हैं, आप देख सकते हैं एप्पल यहाँ पे आ गया, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि ये यहीं पे आए, तो उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए आपको थोड़ा सा काम करना होगा कि ये जो आईडी हमने इसे दिया है इसे हम दे देंगे रिज़ल्ट को ही, ठीक है। और ये एच टू को हम कर देते हैं ख़त्म, ठीक है। अब क्या होगा कि इसे रिप्लेस कर देगा, देखना जो रिज़ल्ट लिखा हुआ है ना उसे रिप्लेस करके हमारा यहाँ पे एप्पल लिखा हुआ आ जाएगा। टेस्ट करते हैं, देख सकते हैं जो रिज़ल्ट था उसे रिप्लेस कर दिया और यहाँ पे एप्पल आ गया। तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे रिज़ल्ट भी लिखा रहे और यहाँ पे एप्पल भी आ जाए लिख के, तो उसके लिए क्या करना होगा, हमें कोड करना होगा। कोड में एक छोटा सा बदलाव करना होगा हमें, बस यहाँ पे इक्वल का साइन है ना, बस इससे पहले हमें प्लस लगा देना है और कुछ नहीं करना। बस इसे हम क्या करते हैं, रिफ़्रेश, और यहाँ पे करते हैं टेस्ट। तो देख सकते हैं यहाँ पे एप्पल आ गया। ये प्लस का क्या मतलब है, प्लस का मतलब है जो यहाँ पे डेटा है उसे तो रहने ही दो, प्लस इसे ऐड कर दो, ठीक है। इसका मतलब ये है प्लस इसे ऐड कर दो। अगर ये छोटा सा प्लस हटा देंगे तो ये क्या करेगा, पहले जो भी इस लोकेशन पे लिखा होगा उसे हटाएगा और वो खुद जाके बैठ जाएगा, ठीक है। तो ये कोड अगर आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो या कोई रिक्वेस्ट हो जिसके बारे में आप वीडियो चाहते हैं तो वो भी हमें नीचे कमेंट में हमें बता सकते हैं। और हमारे ✅Facebook पेज पे भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ से जो भी है रिप्लाई मैं करता हूँ। तो मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।